मोदी जी ने आज किसानों को संबोधित किया कहने में आ रहा है कि हजारों लाखों किसानों को संबोधित किया और उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि आज लाखों किसान खुश है जो हतास थे वो अब खुश है और हर सो लास का महल है तो क्या आप लोग मोदी जी की बातों को समझ गए और आप में भी वापस खुशी आ गई क्या सर पर्थम तो मैं किसानों के नाम पर सहीद हुए बाबा संत राम जी को तहे दिल से नमन करता हूं और उनकी सहादत जाया ना जाय इसका भी मैं आपको बचन देता हूं क्योंकि यह हिंदुस्तान है जब अंग्रेजों का चूल हुलाने में हिंदुस्तान और किसानों को समय न लगा संत राम संग्जी की सहादत कोई एमे नहीं है वो भगत सिंग को याद करें आप जिस वक्त में अंग्रेज सुन नहीं रहा था हमारी बातों को तो भगत सिंग्जी ने कहा था कि गुंगी बहरी और जालिम सरकार को हिलाने के लिए एक धमाके की जरूरत होती है और भगत सिंग्जी चाते तो वहां से भाग सकते थे लेकिन खुद को सहादत दी फासी के फंदे को चुमा और हिंदुस्तान के नौजबानों में एक नया जोस आया किसानों में एक नया जोस आया अंग्रेजो को हिलाने का काम किया और ये बात करते हैं कि लाखो किसानों खुष हैं कोई किसान नहीं है उनके साथ वो उनके अंदवक्त कारी करता है जो उनकी बातों पे तालिया बजाने का काम करते हैं गिसान आज बास्तवित जो किसान है उसके बच्चे घरों पे अंदोली थे खेतों में भी वो अंदोलन करने का काम कर रहा है और यहां दिल्ली के बौडरों पे 24 आंदूलन करने का काम कर रहा है दिल्ली के बौडर पे ही नहीं हिंदूस्तान के हर राज्य में आंदूलन हो रहा है लेकिन गोधी मीडिया जो भारतिय जंता पाटी की प्रयोजित मीडिया है वो हम किसानों के दर्द और संघर्ष को नहीं दिखा रहा है तो यह मोधी जी की जुम्लावाजी अब किसानों पर नहीं चलेगी जो तीन काला कानून उन्हें लाया है उन्हें बापस लेना होगा उन्हें वो दिन भी याद करना होगा जब अंग्रेज था 1917 में तो सत्याग्रा हुआ था और अंग्रेज जब कानून बापस ले सकता है त पक्स राजनीती के तहट किसान को भाका रही है बागी किसान खुश है तो आप लोग भाका रहे हैं गलत गलत पहले किसान है फिर राजनीत है पहले किसान है फिर राजनीत है और पार्टियां है पहले हम किसान के बेटे हैं किसान की बात करेंगे किसान अगर खुशाल होगा तभी जाके सुन्दर और खुबसरत हिंदुस्तान की कलपना आप कर सकते हो क्योंकि किसान का बेटा हिंदुस्तान की सरत को सुरक्चित रखता है और यह ऐसी जालिम सरकार कि हमारे अपने भाईयों को ही हम पे लाठी बरसाने के लिए खड़ा कर रखा है उस मोदी जी को मैं क कहना चाहता हूं कि मोदी जी अब तक तो सिर्फ किसान सरकोपे है अगर कहीं जवान अंदोलित हो गया जो लाठी लेके हमारे पीछे आपने खड़ा कर रखा है उनके अंदर का जमीर जाग गया मंगल पांडे की तरह तो आप कहां जाओगे कब तक हमें लड़ाओगे आप तो प्रफ फंडिंग कहां से हो रहा है यह खाना पीना लोग तो यह कमेंड करने कि आप पिकनिक की तरह जो किसान गुर्दाम भी भर रहा इनके इनना ने खुआ भी रहा हम गल्ला ना दे इनने सामान ना दे तो यह बर खाओंगे और यह बूजरे उसी जो अंदाता उसी क मृट्वर निरियाद कर रहे हैं से किसान के पैदा रहे है και उसी तो आपको किसान मानते नहीं है है करते आपथा क्राइए मारी अधेकश और जूटे हैं और हम खालिस्तानी तो महारे पांसी लगवा दो और यह जूट वो रहे तो इनकी गाइन में टंडा चड़ा देगी मोधी जी ने किसानों को संबोधित किया उन्होंने पुड़ी बात समझाई आज वो कह रहे हैं कि लाखों किसान खुश है तो आप मोधी जी को सुने या नहीं सुने पर जहां यह संोधन कर रहा ना कच में जाकर महां बीरबानी बठाकर पंचात कर रहा और जिब किसी बैइन मान ना आढ़िका इसामी कर रहा है कच की तस्वीर देख लो बीरबानी बैठी से सामी एक भी आढमी हो तो मैं कशम्खाऊं तो कब तक कब तक डटे रहेंगे जब तक महरे दम में और यह कानून वापिस नहीं होते हैं घरा कहका है अक कानून वापिस जब लो ना होंगे आने के निगए यहां सही तो हो सकते हैं पर जानी अपको लगता नहीं कि कभी भी सरकार्ण सब्सक्राइब बाबु बीर कुमर सिंग ने तलवार उठाया था चड़ी जवानी ये भुजपुरिया चमकल पुड़ापा में भी आपके बदन में अभी गर्मी है गर्यों कहीं मिल जाना एक ला पाइड दू इतनी गर्मी या बजाक की बात ना मुशाबी एतना और गर्मी भी है अग जो मिल जा तो टांग पर टांग दरका पाड़ दू आपको नहीं लगता कभी भी सरकार बल परियोग कर सकती थी पुलिस के दौरा लखी रहे हैं अरे बल तो महारे हर्ता में है जिब महारे फाड़े दिल्ली में जब भरतपुरी आये थे ना इन किसाना नहीं घेरी थी अदिल्ली एहमलचा के टाइम में और पाड़ के खिवाड और ले गिये देर इन पर उके नहीं थे और वही जन्म समुआ आज भी जब भी किसानी यह था लटी बर्चे भाली फावले पलकेटी गंदा से और आज भी वहीं डरने वाले नह के जो फसल जो फसल हमने अठारा साड़े अठारा सो में बेच्चा करे थे जो गन्ना हमारा 300 सवा 300 जाये था आज चर्की पर 2500 सवा 200 का रेट है उसका क्योंकि सरकार जनता की होती है और सरकार जनता के लिए होती है अगर देश में अभी तक डेमोक्रैसी बची है तो प्रद योगी आतितनाथ ने आज ब्यान दिया है कि जो लोग राम मंदिर के निर्मान से नाखुश है वो किसान आंदोलन कर रहे हैं तो आप बिलकुल गलत इनके पास और कोई रास्ता ही नहीं रहा गया है यह हिंदुस्तानियों को मजहब के नाम पर लड़ा लड़ा के ठक चु लड़ा की है हिंदुस्तान की 34 जातिया कि सानों में और वह सबसे के सब्काराइब का समर्तन कर रहा मंदिले के लग मुद्दाय आस्था को चोड़ और जब लोक तंतर को बचाने की बात हो तो उस लोक तंतर में आप बात करें जो हमारा में मुद्दा अपको सबसे पहले हो बैरीगेटिंग करेंगे खेत की जार फीट कने वृकर भूका मरेगार इतनी बेवकूप सरकार है कैसे कैसे लोग लेकिन आप लोग यहां पर देखें कि कई लोग चाहे सिंदू बॉर्डर हो यहां गाजीपूर हो कई लोग शहीद हो गई इस अंदोलन के चक्कर में लेकिन आपको तब कहा जाता है कि आप डूब्लिकेट किसान हो आप खलिस्तानी हो तो क्या कैसा लगता है अगर किसानों की आवाच को बुलंद करना खलिस्तानी होना है तो मुझे सुईकार है लेकिन मैं आपके मद्यम से हिंदूस्तान की आवाम को कहना चाहता हूँ कि मेरे साथियों यह लड़ाई सिर्फ किसानों की नहीं है पुरे हिंदुस्तान की अबाम की है सरकों पर आ जाओ नहीं तो आज जो मॉल में टमाटर असर रुपे में भीक रहा है और तुम्हारे घरों पर तीस रुपे में पहुंच रहा है कल को जब यह कानून लागू हो ग सब्सक्राइब करें तो आपकी मुद्य को सही तरीके से सामने रख पड़ी पत्रकार पहले करोड़ में पत्रकार नहीं बिचता था लेकिन दो करोड़ में नहीं बिचता था अब क्या है कि पत्रकार पत्रकार बचा ही नहीं क्योंकि मीडिया का जो सीयों बैठा है वो मोद जीवित है और वो सही लिखने की कोशिस कर रहे हैं क्या कहिएगा जो कह रहे हैं कि मुठी वर के सामने का काम कर रहे हैं इस गोधी मीडिया और मोदी जी के कहने मात्र से मुठी भर नहीं है यह मुठी अगर बन जाएगा तो एक पंच बनता है और इंड़ अंदोलन कब तक कीजिए वो तो कह रहे हम पीछे हटेंगे ने शंशोधन कर देंगे नहीं हम डटेंगे रहेंगे उनसे उनसे ना घवरा रहे हैं न उनकी लाठी चतरपूर अपनी मर्जी से आया हूं हां बाई दिक्कत यह हो रहा है जो किसान जो लोग कह रहे हैं बिल्कुर सही कह रहे हैं कुछ नहीं कुछ पॉल पट्टी खुल रही है बीजेपी की बाई मैं यह कह रहा हूं जैसे कि मीडिया वाले जो आ रखें एक कोपी इनके हाथ पकड़ा दो यह और किसानों को कह रहे हैं कि भेकारे तो और किसानों के हाथ में कौपी तो पकड़ाओ मीडिया के तो इतनी पाबर है मोदी जी वह कहीं कि सारी बात को समझा अप देखा को फिर उससे आप तसली क्यूं नहीं को आप भाई तसली जब होगी निए आप किसा तुम हिंदुस्तान में रह रहे हो हमारी बोर से तुम परधानमंत्री बने दो वार बने अगर तुम किसान की बात नहीं मालोगे चाइना की अब तुम का नहीं चायना में बता रहा हूं बिस्व बैंक जैसे देशों का दबाब है कॉंट्रेक्ट फैर्मिंग में वो चाहता है कि हर चीज पेटेंट हो जाए और आप कहना चाहरे हैं आप किसी विपक्ष के दवाब में नहीं सरकार दवाब में काम कर रहे हैं और विशो बैंक और अमेरिका जैसे देशों की गोद में खेलने का काम कर रही है और हम हिंदुस्तानियों को प्रफॉप बनाके खेलना चाहरे हैं अब बताइए कानून आज आ रहा है और एक साल पहले से अडानी और अम्बानी का जो है बेर हाउस बन रहा है इसको क्या कहेंगे अप सरकार आती है उससे पहले टाटा का दस हजार गारी तैयार होता है और दस हजार में गारी नहीं चलेगी और चंडीगर से गारियां दिल्ली के और कुछ कर जाती है क्या कमिशन का खेल नहीं है तो और क्या खेल है बाई जियो हमारे सरकारी संस्तान बीएसनल को खा गया और किसान ने इस देश के नौजवान को अगर कल आई कि हमारा जो सरकारी संस्तान था उसको जे लाला निगल गया और हमने अगर कसम खाली कि हम अपने सरकारी संस्तानों को बचाएंगे जिन पर हमारा फाइदा होगा जो हम हमारे संस्थान हैं और हमने अगर किसम खाली कि यह लाला है जिसने हमारे बीएसनल को निगल लिया हम उसका बहिसकार करेंगे तो इसे प्रदानमंत्री को दर्द क्यों हो रहा है इसके पीछे क्या मंसा है आप बताइए मुझे क्योंकि देश के लोग देश का नौजवान दे जिए समर्तन में देश के प्रदानमंत्री के पेट में दर्द हो रहा है और सरकारी संस्तान जो हमारा डूब रहा है तब प्रदानमंत्री ताली बजा रहे थे और जब लोगों ने जियों को डुवाने के लिए भषिकार करना शुरू कर दिया बीसनल के उत्थान के लिए कोशिस की तो प्रदान वंत्री के पेट में दर्थ हो रहा है आप बताइए इसके पीचे क्या है यह बहुत बड़ी साजस है भारती जन्ता पार्टी की आज जितने यहечат के ऑधान के पक्ष में हैं कोई mesmo इनके यह सबी इनके कार करता है जब 6 महीना पहले से इनकी तयारी चल लए रेलवे लाइन के किनारे इन्होंने बारा सो असी जगों पहे एक एक एकड़ से लेकर हजार एकड़ के अडारी और अम्मानी के इन्होंने फार्माउस और बेयर हुस बना दिये यह बहुत बरीव साजेस ह यह लगातार कोईन को ऐसा स्टेंड कर रहे है जिससे देश का हमारा नागरे गुम्राय रहे है लगातार मीटिंग चल रहा है कक्ष में भी मिले आज भी लाखों किसानों से मिले है तो सब के सब भाजपा के कारी करता है अंदभक्त है कोई किसान नहीं है किसान तो बौडर वाय गुरू और अल्ला का इबादत करता है यहां हर्थ पहले लेकिन भगवान वाय गुरू अल्ला और राम से पहले हमारा किसान का सम्मान होना चाहिए उसके बाद तो उनका हम पूजा करते ही है और करते रहेंगे तो खेर हम गाजी पूर बौडर पे मेजूद है और यह